बॉलिवुड के गिंखान की बेटी सुहाना खान भले ही अभी बॉलिवुड में नहीं आई हो लेकिन दुनिया भर में उनके फान फॉलोविंग किस स्टार से कम नहीं है वो सोशल मीजिया पर काफी ज्यादा आक्टिव रहती है और अपनी फोटोज वीडियोज फैंस के और कि नहीं बलके उनके पसंदीदा अमेरिकी आक्टर चीम्स डीन की है और आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको सुहाना खान की इसी वाइरल फोटो के बारे में एक खास बात बताने वाले हैं अगर आप भी किंखान की बेटी सुहाना खान के बारे में ये खास बात ज वीडियो को लेकर काफी ज्यादा लाइम लाइट में पनी रहती हैं तो वहीं हाल ही में उनकी एक और फोटो सोचल मीडिया पर काफी ज्यादा वाइरल हो रही है सुहाना ने इस फोटो को शेयर करते हुए कैप्शन में जीम्स डीन का नाम भी लिखा है आपको बता दें कि वो जीम्स डीन की है सुहाना की ये तसवीरیں उनके दोस्तों और रिष्टेदारों को भी खूब जादा पसंदा रही है तो वहीं सुहाना की बेस्ट फ्रेंड अनन्या पांडे ने भी उनकी इन फोटोस पर कॉमेंट कर सुहाना की तारिफ की है इसके अलावा सुहाना की द है कि सुहाना की आंकों के चमक जीम्स डीन को देखकर काफी जादा बढ़ गई है। आपको बता दें कि जीम्स डीन एक मशूर अमेरिकी आक्टर थे। महस 24 साल के उम्र में उनकी मौत हो गई थी। जीम्स की गिंती उन्चुनिंदा स्टार्स में होती है जिनने युवाओं को सामाजिक संस्कृति का प्रतीक माना चाता है। जीम्स डीन का साल 1905 में निधन हो गया था। उसी साल उनके फिल्म रेबल विदाउट काउच भी रिलीज हुई थी। इसके अलावा बात करें सुहाना खान के वर्क फ्रंट की वैसे तो सुहाना खान अभी बॉलिवुड का रुक नहीं करना चाहती है। लेकिन उन्हें आक्टिंग के साथ ही फिल्म मेकिंग में भी काफी जादा इंट्रस्ट है। तो वहीं आपको बता दे कि सुहाना खान हाल ही में नियू यॉर्क से इसके पढ़ाई भी करके आई है। हालनकि लॉकडाउर में वो मुंबई में अपने बरिवार के पास रह रही है। बॉलिवुड के किंखान शारुख भी ये कह चुके हैं कि सुहाना भी फिल्हाल पढ़ाई पर फोकस कर रही है। इस्टरी खत्म होने के बाद ही वो ये तै करेंगी क्योंने बॉलिवुड में आना है या फिर नहीं। तो दोस्तों बॉलिवर के गिंखान यानि की शारुख खान की बेटी सुहाना खान की इन तस्वीरों के बारे में आपका क्या कहना है और साथ ही आप सुहाना खान को बिग स्क्रीन पर देखने के लिए किते ज्यादा एक्साइटेड है हमें कॉमेंट करके बताएं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंदा आई तो से लाइक कीजे और शेयर कीजे और बॉलिवर से जुरी कुछ ऐसे ही मसालेदार और चटपटी खबरे जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले